नमस्कार टू ऑल the aspirants, जय हिंद। My name is Prateek and I welcome you all to SSBCrackExams. दोस्तों, रिसेंटली हमें geopolitics में एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ सुनने मिली है। हाल ही में Pakistan के शहर इस्लामाबाद में एक फॉरेन मिनिस्ट्री लेवल की मीटिंग हुई थी। यहाँ पे china, afghanistan और Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर शामिल हुए थे और यहाँ पे बड़े ही म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग्स के बाद यह फैसला लिया गया कि हम afghanistan को भी CPEC यानी China Pakistan Economic Corridor project में शामिल करेंगे। अब दोस्तों, आज के वीडियो में एज अ इंडियन ही सही ये डिस्कस करना बहुत ही ज़रूरी है कि आखिर afghanistan की ऐसी क्या मजबूरियां थी जिसकी वजह से उसको ये फैसला लेना पड़ा। और हम सबको पता है दोस्तों कि china का फेमस डेप्ट ट्रैप पॉलिसी, क्या afghanistan भी उसी रास्ते में जा रहा है जैसे श्रीलंका, Pakistan या फिर कुछ आपको जो अफ्रीकन कंट्रीज देखने को मिलते हैं, क्या afghanistan ने भी कदम आगे बढ़ा लिए डेप्ट ट्रैप में? ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। और साथ ही साथ हमारा प्यारा भारत यहाँ पे इन चीज़ों को कैसे डील करेगा, इसको भी आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और यहाँ पे बात करते हैं इस खबर की। तो यहाँ पे Pakistan, china, afghanistan जो बहुत ही बेस्ट फ्रेंड्स है, ये आते हैं इस मीटिंग में और बात करते हैं हम कैसे इकोनॉमिकल टाइज बढ़ाए, कैसे बेहतर कर सकते हैं। चलो अच्छी बात है। और यहाँ पे ये बोला गया कि हम अच्छे से जो China Pakistan इकोनॉमिकल जो कॉरिडोर, जो आपको एक प्रोजेक्ट देखने को मिलता है 2015 में आया था, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा क्या प्रोजेक्ट है, कैसा है, क्यों लाया गया था, क्या मजबूरी थी china की, अंत तक बने रहिए। और यहाँ पे afghanistan को शामिल करना है, कोई चारा नहीं है, हमें करना पड़ेगा। और यहाँ पे afghanistan को एज अ हब के तौर पे, कौन सा हब, रीजनल कनेक्टिविटी का हब के तौर पे हम इसको एक्सप्लोर करेंगे। अब देखो जिस जिसने afghanistan को एज अ हब माना है रीजनल कनेक्टिविटी का, वो बहुत मुंह का खाया है। आप यहाँ पे यूएस से भी पूछ सकते हो या फिर जो पहले के टाइम में ग्रेट ब्रिटेन हुआ करता था उससे भी पूछ सकते हो। afghanistan को ऐसे नहीं बोलते द ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर्स। अब यहाँ पे शायद china नेक्स्ट नंबर पे। चलो बहरहाल अब यहाँ पे बात करते हैं, ये जो मीटिंग है ये फिफ्थ एडिशन का था, China Afghanistan Pakistan trilateral meeting देखने को मिलता है। और इसमें आते हैं Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो उर्फ बिल्लो रानी, और यहाँ पे china के आते किंग गांग, और यहाँ पे taliban के अपॉइंटेड एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर। देखो यहाँ पे कोई इलेक्शंस तो होते नहीं है, तो ये कोई इलेक्टेड तो आपके लीडर है नहीं, इनका नाम है मौलवी आमिर खान मुटाकी। तो मौलवी साहब जी अब यहाँ पे afghanistan का पूरा यहाँ पे फॉरेन डिप्लोमेसी देख रहे हैं, तो ये अच्छे दिन नहीं है तो क्या है। चलो बहरहाल अब यहाँ पे बात करते हैं इस पांचवें ट्राइलेटरल मीटिंग में जो इस्लामाबाद में हुआ था, इसमें कई मुद्दों में डिस्कशंस हुए। बट यहाँ पे बिफोर you begin हमें पहले CPEC को समझना पड़ेगा, कई लोग को नहीं पता, I know. तो यहाँ पे पहले तो इसका फुल फॉर्म जैसे पता, China Pakistan Economic Corridor project है। ये 2015 में लॉन्च हुआ था by the Chinese Communist Party, और ये एक बहुत ही एक मल्टी बिलियन डॉलर जो one belt one road initiative project है, जो 2013 में से दो, दो साल पहले आया था, उसी के अंतर्गत एक ब्रांच देखने को मिलता है। और ये लॉन्च हुआ था by the Chinese president Xi Jinping. और इसका मकसद है इस पूरे प्रोजेक्ट का कि हमें बीजिंग का इन्फ्लुएंस पूरी दुनिया में बढ़ाना है in the form of infrastructure. तो ये कुछ आपको इसका एम प्राप्त होता है। अब बात करते हैं इस मैप की, आखिर क्यों china को one belt one red sorry one belt one road initiative का यहाँ पे फैसला लेना पड़ा। china का यहाँ पे ज्योग्राफिकल लोकेशन देखो, मैप को बड़े ध्यान से देखो, ये वाला है ना। अगर आप china का यहाँ पे मैप को देखोगे और यहाँ पे जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है ये आपको इसके सदर्न ईस्टर्न साइड में देखने को मिलती है। अब यहाँ पे अगर china को व्यापार करना है विथ वेस्टर्न कंट्रीज, यहाँ पे इंक्लूड करो यूरोप आपका हो गया, यूएस हो गया, सदर्न अमेरिका हो गया, इवन आपके मिडिल ईस्ट आपकी कंट्रीज हो गया, सेंट्रल एशियन कंट्रीज, ठीक है। तो यहाँ पे इसको जो एक्सपोर्ट्स करने होते थे, व्यापार करना होता था, इसको पूरा घूम के दोस्तों जाना पड़ता था। अब यहाँ पे देख रहे हो मैप में पूरा घूम के जाना पड़ता था, अफ्रीका के साथ व्यापार करने, यहाँ पे सेंट्रल एशिया के साथ, यहाँ पे वेस्ट के साथ, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ा रूट है, ज़्यादा समय लगता है, रियल टाइम में मुश्किल होती है और यहाँ पे पैसा भी बहुत लगता है। तो कोई भी कंट्री अगर यहाँ पे अपना इंटरेस्ट चाहती है तो वो इतना बड़ा नुकसान नहीं कर सकती है। चलो, बट उनका लोकेशन ऐसा है तो उनकी मजबूरी थी, बट इन्होंने क्या किया, इसका यहाँ पे एक ऑल्टरनेट ऑप्शन निकालने का कोशिश किया और यही कोशिश थी one belt one road initiative जो 2013 में आया था। और यहाँ पे बोला गया था कि हम जैसे सिल्क रूट हुआ करता था वैसी चीज को इस बार भी हम फॉलो करेंगे। और यहाँ पे आप ऑरेंज लाइन से भी देख सकते हो, ये रूट्स आपको देखने को मिलता है। और यही रूट क्या करेगा, china को वेस्टर्न कंट्री से, मिडिल ईस्ट कंट्री से, अफ्रीका से और यहाँ पे इवन डिफरेंट जो हमारे एरियाज है उसको क्या करेगा, इससे कनेक्टिविटी बढ़ेगी, रोड्स वगैरह बनेंगे, रेलवेज बन सकते हैं और कई आपको इंफ्रा डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। मतलब अच्छा है, यहाँ पे लेंथ बड़ी कम हो गई है, यहाँ पे जो कॉस्ट है वो भी china का कम हो जाएगा, तो यहाँ पे उनके लिए विन विन सिचुएशन है, ठीक है। तो I hope आपको इसका क्यों रिक्वायरमेंट पड़ा आपको समझ आ गया है। और इसी का एक ब्रांच आपको प्राप्त होता है जिसका नाम है CPEC, china आपका Pakistan इकोनॉमिकल कॉरिडोर प्रोजेक्ट। अब यहाँ पे इस मैप को देखो, ठीक है, ये शुरुआत आपको इसकी लिंक, इसकी जो शुरुआत है ये आपको china की प्रोविंस शिनजियांग से देखने को मिलती है और इसी में एरिया है जिसका नाम है खाशगर। आप यहाँ पे ये देख सकते हो। तो china के खाशगर से लेके Pakistan के बलोचिस्तान के एरिया में एक, एक प्लेस है जिसका नाम है ग्वादर, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो खाशगर से लेके ग्वादर तक आपको इसकी कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, लगभग 3000 किलोमीटर का है। और इसी एरिया में कई आपको यहाँ पे रोड्स देखने को मिलेंगे, रेलवेज, पाइपलाइंस पूरा बिछाया जाएगा और अच्छा खासा Pakistan में भी डेवलपमेंट होगा, ठीक है। तो ये I hope आपको CPEC के बारे में समझ आ गया है। थोड़ा यहाँ पे थ्योरेटिकली आपको बता देता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया कि ये 3000 किलोमीटर का पूरा लेंथ है और यहाँ पे हाईवेज, रेलवेज, पाइपलाइंस वगैरह बनाए जाएंगे और यहाँ पे ग्वादर से लेके पूरा आपको ये शिनजियांग तक देखने को मिलता है, ये खासगर तक, ठीक है। और यहाँ पे हाईवेज, रेलवेज अच्छा खासा कनेक्टिविटी बढ़ेगी। बट अब यहाँ पे बात करते हैं कि इस पूरी मीटिंग में और क्या-क्या फैसले लिए गए।
तो यहाँ पे बड़ी इन डेप्थ में बात हुई है तीनों के बीच में, मित्रों के बीच में, और बोला गया कि हम यहाँ पे एक गुड नेबरहुड की तरह काम करेंगे, म्यूचुअल ट्रस्ट यहाँ पे गेन करेंगे। देखो यहाँ पे म्यूचुअल ट्रस्ट और यहाँ पे सिक्योरिटी कोऑपरेशन की बात की गई इस मीटिंग में। यहाँ पे afghanistan में taliban की एक्टिविटी आपको पता है, और यहाँ पे china Afghanistan में इसलिए भी इंटरेस्टेड है क्योंकि वहां पे वो माइनिंग करना चाहता है। Afghanistan की प्रॉब्लम क्या है कि उस पर इतने सैंक्शंस वेस्ट ने लगा दिए कि उसके पास यहाँ पे इकोनॉमिकल क्राइसिस देखने को पड़ रहे हैं ना, बहुत ऑब्वियस की बात है, इतने सैंक्शंस लगा दिए हैं और यहाँ पे उनके पास कोई जरिया भी नहीं है, है ना। तो इसलिए china तो बहुत इंटरेस्टेड इन्हीं कंट्रीज में रहता है जो अंडर डेवलप्ड होती है, जहाँ पे इकोनॉमिकल क्राइसिस होते हैं, ठीक है ना। तो अब Afghanistan ने बोला है china को, भैया आप यहाँ पे आइए, माइनिंग कीजिए, आपको यहाँ पे लिथियम चाहिए, कुछ भी चाहिए आप यहाँ पे कीजिए, और यहाँ पे हमें भी थोड़ा फायदा दीजिए, हमारे यहाँ थोड़ा इंफ्रा डेवलपमेंट कर लीजिए। तो china यहाँ पे ऑब्वियसली बहुत ही अच्छा खासा पैसा लगाएगा, पैसों की कमी उनके पास नहीं है, है ना। लगाएगा पैसा लगाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करेगा, यहाँ पे एनर्जी सप्लाई करेगा, सड़कें बनाएगा, बिल्डिंग सब करेगा, ठीक है। और वहां पे इन रिटर्न में अच्छा खासा रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन तो करेगा ही करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे taliban ऐसी जगह पे जो बहुत ही पॉलिटिकली एक अनस्टेबल सिचुएशन है वहां पे, है ना, तो वहां पे एक सिक्योरिटी होना बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ पे अगर कोई मान लो china का कोई भी बंदा वहां पे जा रहा काम कर रहे हैं, मान लो अटैक्स हो गए, कुछ भी हो गए, तो कोई तो आपके पास सिक्योरिटी नहीं है। तो यहाँ पे सिक्योरिटी कोऑपरेशन की बात की जा रही है, म्यूचुअल ट्रस्ट, ये भले तीनों दोस्त है बट यहाँ पे अपने इंटरेस्ट के लिए है, यहाँ पे कितनी देर तक दोस्ती रहेगी वो तो वक्त ही आपको बताएगा। और यहाँ पे इवन काउंटर टेररिज्म की बात की जा रही है कि यहाँ पे हम टेररिज्म के खिलाफ भी बात करेंगे। बड़ी मुझे पता आप लोगों को हंसी आ रही है कि यहाँ पे Pakistan, यहाँ पे Afghanistan टेररिज्म की बात कर रहे हैं, बट जो है वो यही है दोस्तों। चलो, और यहाँ पे ट्रेड इन्वेस्टमेंट तो आपका यहाँ पे china अच्छा खासा यहाँ पे करेगा ही करेगा, ठीक है। तो इन सारे चीज़ों को यहाँ पे यूटिलाइज करते हुए हम Afghanistan का जो पोटेंशियल है उसको यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे और इसको एज अ रीजनल कनेक्टिविटी के तौर पे यहाँ पे बढ़ाएंगे। चलो अब बात करते हैं कि इन दोनों ने, china और Pakistan ने ये मिलकर यहाँ पे अग्री किया है कि हम यहाँ पे Afghanistan में ह्यूमैनिटेरियन और यहाँ पे इकोनॉमिकल जो असिस्टेंस है हम प्रोवाइड करेंगे अफगानी पीपल में, उनको यहाँ पे अच्छा मदद देंगे और साथ ही साथ CPEC के द्वारा इनकी बहुत ही मदद होगी। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं क्या Afghanistan सही में china की डेब्ट ट्रैप में आएगा, जैसे श्रीलंका आया या फिर आपका आ, Pakistan आ चुका है। तो देखो ये जो CPEC में शामिल करना इनको, ये इनकी मजबूरी है। Afghanistan के पास कोई जरिया नहीं है, वेस्ट ने पूरा सैंक्शन लगाया हुआ है, पॉलिटिकली अनस्टेबिलिटी आपको देखने को मिलती है, कुछ खास वहाँ पे आपको इकोनॉमिकल कुछ रिसोर्सेज प्राप्त नहीं होते, ठीक है। अब अगर उनको माइनिंग करवाना है तो उनके पास कुछ टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, वो भी उनके पास नहीं है, तो ये प्रॉब्लम है वहाँ पे। और वेस्ट तो अभी साथ देगा नहीं। india ने अच्छा खासा वहाँ पे इंफ्रा डेवलपमेंट किया, आपको पता होगा डैम्स वगैरह बनाए, पार्लियामेंट वगैरह वो है, बट फिर भी उनको बिलियंस ऑफ डॉलर्स की ज़रूरत है। तो ये इन्वेस्टमेंट तो उनको china से ही मिलेगा और china को भी कुछ रिटर्न्स चाहिए उसके बदले में, उनको यहाँ पे मिनरल्स को पूरा एक्सप्लॉइट करना है, एक्सप्लोर करना है और यहाँ पे फायदा निकालना ही निकालना है। और यहाँ पे अगर CPEC के जरिए Afghanistan भी जोड़ रहा है तो क्या क्या उसमें प्रॉब्लम है अगर देखा जाए, मतलब china के एंगल से अगर देखा जाए तो, तो ये कुछ प्रॉब्लम है जो आपका ये Afghanistan फेस कर रहा है। और यहाँ पे आने वाले टाइम में होना हो शायद Afghanistan भी डेब्ट ट्रैप का शिकार हो सकता है। चलो अब बात करते हैं india की इंटरेस्ट की। अब देखो india afghanistan का बहुत ही एक वार्म रिलेशनशिप रहा है, मतलब अच्छा रहा है, ठीक है ना, बुरा नहीं रहा है, अच्छा रहा है। और यहाँ पे india का सिर्फ एक ही टेक होना चाहिए कि सारे एक्टिविटीज को बड़े ध्यान से देखो। देखो china तो afghanistan में लिटरली घुस गया है वहाँ के स्ट्रेटेजिक अफेयर्स में, और यहाँ पे india बिल्कुल पीछे नहीं हट सकता दोस्तों। india को भी यहाँ पे अच्छा खासा जितना हो सके बड़ी वार्म तरीके से अफगानी पीपल्स के साथ यहाँ पे रिलेशनशिप मेंटेन करना चाहिए। इकोनॉमिकल प्रोजेक्ट्स जो अभी तक चलता है उसको और आगे यहाँ पे बढ़ाए, ठीक है। और यहाँ पे एक बायलैटरल जो रिलेशनशिप है इसको वैसा ही अच्छे मेंटेन रखे, मतलब हमारा जो रिलेशन है वो तो अच्छा ही चले, बाकी उनको जो china के साथ करना, pakistan के जो करना है वो उनका हेडेक है। चलो, बट इतना बात है कि हाँ india को यहाँ पे चीज़ों को बड़े ही अच्छे से समझ के एक्ट करना चाहिए। और हाल ही में आपको पता होगा कि जब एससीओ का मीटिंग भी गोवा में हुआ था तो china के फॉरेन मिनिस्टर आए थे, आपको याद ही होगा। और यहाँ पे इन्होंने बोला था जम्मू कश्मीर के बारे में कि dispute was left over from the history, जो जम्मू कश्मीर का पीओके का जो प्रॉब्लम है तो अच्छे से आपको पता ही होगा। बट यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है that is, हम हमेशा से China Pakistan इकोनॉमिकल जो कॉरिडोर प्रोजेक्ट है हम इसको क्यों विरोध करते हैं, क्योंकि ये पीओके से गुजरता है, है कि नहीं दोस्तों। और यहाँ पे पीओके से अगर कोई भी चीज गुजरी जो हमारी है, पहली बात तो वो हमारा एरिया है, और वहां से आप विदाउट परमिशन विदाउट कुछ करके आप यहाँ पे कैसे कोई रोड बना सकते हो। देखो हमारे कंट्री में सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो यही है कि हमारे कंट्री में जो लिबरल्स होते हैं वो सी ए का विरोध जरूर करते हैं, बट यहाँ पे इस चीज़ का कभी विरोध नहीं करते कि पीओके से भैया सड़क यहाँ पे निकाल दी है, वहाँ पे pakistan ने यहाँ ज़मीनें दे दी है उनको वहाँ पे, अ, पाक-, अ, china को, ठीक है, इसकी कोई बात नहीं करता। ये बहुत ही बुरी बात है। बट पीओके से आपकी सड़क गुजर रही है जो कि बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है india के एंगल से, तो हम तो इसका कड़ा विरोध करते आए, आगे तक करेंगे। और यहाँ पे china भी यही बोलता है कि जम्मू कश्मीर का पार्ट डिस्प्यूटेड है बहुत टाइम से, और यहाँ पे यूनाइटेड नेशन का जो भी जो चार्टर है उसके हिसाब से ही काम होना चाहिए और पीसफुल होना चाहिए। तो ये चीज़ आपको हमेशा देखने को मिलता ही मिलता है। I hope आपको इस वीडियो में सारी चीज़ समझ आ गई होगी कि आने वाले टाइम में शायद afghanistan भी डेब्ट ट्रैप पॉलिसी के अंदर आ सकता है, यहाँ पर उसको नुकसान होगा ये नहीं होगा, ये देखने वाली बात होगी। मैं आपको दोस्तों बताना पसंद करूंगा, अगर आपको ऐसे ही अमेजिंग लेक्चर चाहिए, अगर आप यहाँ पे ssb इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हो तो SSBCrackExams आपके रिगार्डिंग देखें तो बहुत ही अमेजिंग कोर्स ऐसे लाते ही लाता है, बहुत ही इफेक्टिव अफोर्डेबल प्राइस में। दोस्तों आपको बताना पसंद करूंगा, अगर आप यहाँ पे बहुत ही सीरियस डिफेंस एस्पिरेंट हो तो कई सारे कोर्स हैं, nda का है, afcat का है, cds का है, आप बहुत ही अच्छे से यहाँ पे इसको क्रैक कर सकते हैं और हम यहाँ पे अच्छे तरीके से आपको कोर्स के जरिए गाइडेंस भी देते हैं। दोस्तों अगर आपको ऐसी अमेजिंग लेक्चर चाहिए, बट अगर आपको हमारा कोई भी कोर्स अवेल करना है तो आपको यहाँ पे कोड वॉरियर टेन लगाना बहुत ही ज़रूरी है।
वॉरियर हो तो वॉरियर टेन कोड लगाओ और हमारे कोर्सेज में टेन परसेंट का डिस्काउंट पाओ। तो गाइस इसी के साथ मैं आपको मिलता हूँ कई नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye, take care दोस्तों, जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।